हेलो स्टूडेंट्स मैं एसेश चंद्रावत स्वागत करता हूं आप सभी का विनायक एजुकेशन ग्रूप के सहब के ऊपर प्यारे विद्यारतियां आपके सामने फिर से लेकर हाजी हो चुका हूं 12th क्लास केमिस्ट्री उस 12th क्लास केमिस्ट्री के इंदर पन चर्चा कर हैं लेसन वन और वो है ठो सवस्था या सॉलिड स्टेट के बारे में लेखिए ठो सवस्था के बारे में अपनी चर्चा चल रही है एकक कोश्टिका क्रिस्टल जालक इन से संबंदित और संकुलन संता नामक टोपिक को अपन पिछले वीडियो के अंदर अच्छे से कंप् गनत्व के बारे में चर्चा करें तो आपको पता है कि किसी भी पदार्थ का गनत्व क्या होता है एकक कोश्टिका का गनत्व मुझे बताना है ठीक है ना तो ये बात आप लोग अच्छे से आप लोग जानते हैं कि एकक कोश्टिका का गनत्व मुझे निकालना है तो गनत कुली आपके स्थी हैं गश्य क्षी ना थाठिक हाँ सिनदाखी सबने एगधिक फोर्मूलाइब क्या चैपक पर क्या होका का। एकक कोश्टी का का द्रव्यमान बटे एकक कोश्टी का का आईतन यह होगा भई है ना तो एकक कोश्टी का का द्रव्यमान बटे एकक कोश्टी का का आईतन अब एकक कोश्टिका का दरविमान बटे एकक कोश्टिका का क्या आयतन आप लोग कर देते हैं तो क्या आजाएगा आपके पास घनत्व आजाएगा ये चीज आपको अच्छे समझ में आती है अब सुनो एकक कोश्टिका का घनत्व आपको निकालना है तो इसके लिए आप को एकक कोष्टिका का द्रेवमान पता होना चाहिए एकक कोष्टिका का आईतन आपको पता होना चाहिए तो यह चीजे क्या होती है द्यांसरे सुनो भई आपको पता है एकक कोश्टिका को अपने घन माना था क्या माना था अपने इसको घन और आप लोग जानते है घन का आइतन क्या होता है भुजा का क्यूब यानि एक्यूब ठीके न तो एकक कोश्टिका का आइतन तो आप लोगों को पता है कि ये घन होती है और घन का आयतन क्या होता है एक क्यूब होता है तो इस प्रकार से एकक कोष्टिका का आयतन तो क्या जाएगा एक क्यूब आजाएगा अब आयतन अपने पास आच चुका है एकक कोष्टिका का द्रवेमान आपको चाहिए तो क्या करेंगे एकक कोष्टिका क का द्रवेमान आपको बताना है अब देखो भई एकक कोश्टीका का द्रवेमान आप लोग को बताना है कैसे बताएंगे सुनो ध्यान से आपको पता है अच्छे से कि एकक कोश्टीका के अंदर होते क्या चीज़े हैं और और आप लोग को पता है न अच्छे से की भई अव्यवी कंणो का जो ड्रिवमान होगा क्योंकि一樣 कौश्टिका बनी किससे है एक कॉस्टिका अव्यवी कंणों से ही बनी कोई है तो एक कि अनदर ऊपर निकाल लो हिए क्या अच्छिका का द्रिवमान हो जाएगा पास्वान में आई आप लोगों को तो देखो एकक कोश्टिका का द्रिवमान अपन बात करेंगे तो क्या लिखेंगे यहाँ पर एकक कोश्टिका में अवियवी कणों की संख्या इन्टु एक अवियवी कणों की संख्या इन्टु एक अवियवी कण का द्रिवमान तो जब बपन अव्यवी कणों की संख्या को एक एकक कोश्टीका के द्रिवमान से क्या कर दें गुणा कर देते हैं तो क्या आजाएगा अपने पास एकक कोश्टीका का द्रिवमान आजाएगा अब सुनो ध्यान से यहाँ पर एक कोश्टिका के अंदर उपास्ति कणू की संख्या को small z से प्रदशित करते हैं किसे प्रदशित करते हैं small z से और अब यह भी कणू की संख्या को प्रदशित करते हैं small m से किसे प्रदशित करते हैं small m से प्रदशित करते हैं बात आप लोगो को ध्यान रैकती है अब सुनोंगे एक और कोस्टिका का द्रिवमान के आगया है एक यूब होता है तो यह अपना पास क्या आ गया है यह इपने पास आ गया है एक कोष्टिका के घंत्व D का formula आई आवेरे समझ में अब चूंकी एक परमाणू का दर्यवयमान एक परमाणू मतलब क्या अब यह इकन का दर्यवयमान जो होता है न एक परमाणू का दर्यवयमान small m जो होता है न इसको आप लोग परमानु भार बटे आउगादरो संख्या से भी पदशित कर सकते हैं एक परमानु के दरिमान को आप लोग क्या कर सकते हैं परमानु भार कैपिटल M बटे आउगादरो संख्या N A से भी पदशित कर सकते हैं तो इसकी जगह पर, इस स्मॉल M की जगह पर capital M बटे N A भी आप लोग ली सकते हैं तो D बराबर क्या जाएगा Z into capital M upon A cube N A A cube N A ये formula अपने पास आजाता है और आपका ये ही formula जो होता है ये घनत्व का formula होता है एक कोशी का के घनत्व का formula होता है तो बहुत important formula है इससे समझ दिक अपने book के अंदर 810 example है इस A की formula पर बैस दो ठीके ना तो आप लोग उन सभी examples को solve करने का प्रियास करेंगे कुछ example में आप लोगों को यहाँ पर solve करवाने का प्रियास करोंगा तो ध्यान से आप लोग उसको समझेंगे ठीके ना तो ये तो बात समझ में आई सबको एक बार फिर रिपीट कर रहा हूँ एक कोस्टिका का घनत्व आपको निकालना था तो एक कोस्टिका का आईतन आपको निकालना पड़ेगा यहनि एक क्यूब होता है क्योंकि आपने इसको घन माना था और घन का आईतन भुजा का क्यूब होता है एक कोश्टिका का दरविमान आपको बताना है तो कैसे बताओगे एक कोश्टिका में अव्यवी कणों की संख्या इंटू एक अव्यवी कण का दरविमान आप लोग करेंगे तो Z इंटू M क्या हो जाएगा एक कोश्टिका का दरविमान हो जाएगा तो एक कोश्टिका का घन यह एक परमाणू का द्रिविमान न देकर उसका परमाणू भार दिया जाता है, इसलिए अपन एक परमाणू का द्रिविमान का लिख देते हैं, परमाणू भार बटे, आउगादरो संक्या से लिख देते हैं, तो D बराबर ZM बटे AQNA, यह फोर्मूला आपने पाचा जाता अब आगे एक चीज में आप लोगों को बता दू कि यहां पर नोट लागा कि एक चीज आप लोग लिखेंगे क्या लिखेंगे कि भई आप लोगों को पता है ना कि किसी भी पदार्थ के बारे में बात करते हैं तो क्रिस्टलिय पदार्थ के अंदर वो बना किस से होगा एक कष्टिकाओं का जो घनतव होता है ना वही किसका घनतव होता है उस पूरे पदार्थ का घनतव होता है इसलिए आप लोग इस सीज़ को ज्यान रखेंगे मैं note में लिखा लेता हूं कि एकक कोश्टी का गनत्व ही पदार्थ का गनत्व होता है ठीके पदार्थ का गनत्व होता है तो किसी भी एक एकक कोश्टी का गनत्व होता है वही पदार्थ पूरे पदार्थ का गनत्व होता है यह बात आप लोग ध्यान रखेंगे ठीके वही चलो तो इस तरह से अपने इसको कंप्रीट यहां पर कर लिया है अब बात करेंगे अपन इससे समदित प्रस्ट में कैसे जाते हैं कि सर यह जो फोमुला आपने बता दिया है इससे समदित क्योश्टन हम से किस प्रकार से पूछे जाएंगे तो इसके बारे में थोड़ी सी चर्चा आपन यहां पर कर लेते हैं ध्यान से आप लोग उसको देखने का प्रियास कीजिए देखो क्योश्टन आपको आपर दिया हुआ है क्या दिया हुआ है कि X किरण विवर्तन अध्यन द्वारा X किरन, विवर्तन, अध्यन, द्वारा पता चला की, द्वारा, पता, चला, की, तामबा, की, तामबा, 3.608 इंटु 10 की घात, मैनस 8, 3.608 इंटु 10 की घात, मैनस 8, ये 3 हैं भई, ठीके, मैनस 8, कोष्ठी का कोर के साथ, कोष्ठी का कोर के साथ, कोष्ठी का कोष्ठी का के साथ, क्रिस्टली क्रत होता है, होता है, एक दूसरे प्रियोग में, तामबे का घानतु, तामबे का घानतु, 8.92 ग्राम, प्रती सेंटीमिटर क्यूब, ग्यात किया गया, ग्यात किया गया, तो ग्यात किया गया, तो तामबे का परवानविक दरिवमान ग्यात कीजिए, तो तामबे का परवानविक दरिवमान ग्यात कीजिए, ग्यात कीजिए, ठीक है वाई, तो यहाँ पर आप लोगों को सबसे पहले किये देखना है, कि अपन को इस फोम, इस क्योस्टन के अंदर दिया क्या-क्या गया है, ध्यान से आप लोग देखेंगे, तो देखो, इसके अंदर आप लोगों को दिया गया है, तामबे की कोश्टी का कोर की लंबाई, कोर मतलब क्या होता है, किनारा, और आप लोग जानते हैं, किनारे को ही अपन भुजा बोलते हैं, यानि एक आमान आपको दे रखा है, आपको दे रखा है, आपको एक और चीज इसने दे रखी है, क्या दे रखी है, जैड, आप बोलेंगे कि सर कहां दे रखी है, तो देखो भई, इसने आपको दे दिया FCC, अब आपको पता है, FCC में Z क्या होता है, Z होता है, अब यवी कणो की संख्या, और मैंने आपको बताया है, कि FCC में अब यवी कणो की संख्या कितनी होती है, तो भई FCC में अब यवी कणो की संख्या होती है, कितनी है, चार होती है यह आप लोगों को पता है ठीक है न इसके बाद आओ गादरो संख्या आप सभी को पता है इसे ही कितनी होती है छे पॉइंट जीरो दो दो इंटू दसकी घात तेगिस होती है तो देखो चार अमान आपको दिये हुए है पाचवा मान यानि की M, कैपिटल M का मान आप लोगों से यहाँ पर पूछा है यह परमाणु भार है तो भई मान रखना है आपको फोर्मुले में रख देते हैं अपन यहाँ पर तो देखो Z का मान तो कितना हो जाएगा चार हो जाएगा ठीक है? अच्छा इसको थोड़ा सा अपना अलागी लेते हैं ठीक है न, देखो धार D का मान कितना दिया हुआ है? आठ पॉइंट 9, 2 दिया हुआ है Z का मान कितना है? 4 है Into M का मान तो आपको निकालना है इसे यहाँ पर? बटे देखो एक आमान कितना दे रखा है 3.608 3.608 इंटु दसकी घाद माइनस 8 का होल क्यूब क्योंकि एका क्यूब है ना तो इस प्रकार से इस एक आमान का क्या करेंगे हैं क्यूब कर देंगे इंटु आउगादरो संक्या है तो इसको लिखो यहाँ पर 6.022 इंटु दसकी घाद 33 अपने पास आजाएगा ठीक है न भई तो इस तरह से आप लोगों को यहाँ पर सारे मान दिये हुए हैं अब इस फोमुले को आप लोगों को यहाँ पर सोलू करके देखना है जो भी आपका अंसर आजाएगा वो हो जाएगा तामबे का परमानविक द्रेवमान ठीक है तो तामबे का परमानविक द्रेवमान आपको यहाँ से प्राप्थ होगा और ध्यान रखें यह परमानविक द्रेवमान यहाँ पर जो आपको प्राक्थ होगा वो लगबग 63 के आसपास है 63.5 के आसपास आपको यह प्राक्थ हो जाएगा ठीक है ना एक बार ध्यान से निकल के देख लेगा जो भी आएगा आप लोगों का वो आंसर हो जाएगा ठीक है बाई चलो तो यह था अपना इस तरह की कुछन आप लोगों को दिये जाएंगे इस फोमुले के अंदर कुल पांच मान है पांच में से आपको चार मान दिये जाएंगे और पांचवा मान आप लोगों से यहाँ पर पूछ लिया जाएगा ठीक है ना तो इस तरह की गनत्व ग्यात करना आशा करता हूँ आप सभी को यह टोपिक यहां पर बिल्कुश समझ में आ गया होगा ठीक है बई चलो अब बढ़ते हैं अपना आगे की तरफ बढ़ते हैं अपना आगे की तरफ देखो अब बात करेंगे अपन नेक्स्ट के बारे में और नेक्स्ट टोपिक अपना यहां पर अपन लेते हैं और वो है अपना थोसों में अपूर्ण ताएं या प्रूटियां हेडिंग है थोसों में अपूर्ण ताएं थोसों में अपूर्ण ताएं या दोस या प्रूटियां कर लूश के इसके बारे में अपने यहां पर चर्चा करते हैं अप शनौ ध्यान से जो तोस पदार्ण होते हैं प्यारे विद्यारतिओं मैंने आपको बताया है कि तोस पदार्ण तो नियमित ज्हामेती में विवस्चत होते हैं तो यहां पर अवी इकण बिल्कुल निश्चित neemit ज्यामिती में कया होते हैं वैसमीः और यह जो अपना थोस पर भ्तार्थ यह इसके बारे में चर्चा करें तो ध्यान रखें जो निश्चित neemit व्यवस्ता देखने को मिलती hardships के अंदर वो को मिलती है जीरो केल्विन तापमान पर जिसे अप लोग क्या बोलते हैं परम सुन्य तापमान कहते हैं तो ध्यान रखें किसी भी ठोस की जीरो केल्विन तापमान पर या परम सुन्य ताप पर जो अव्यवी कणों की नियमित विवस्था होती है उसे अपन आदर्स विवस् अब 0 Kelvin temperature से यह ज़ी ज़्यादा कर तापमान होता है तो तापमान ज़्यादा होने पर क्या होगा यह जो अव्यवी कन होते हैं इनको उर्जा मिलेगी और यह गती करने का प्रियास करेंगे जिससे वो जो आदर्स विवस्था थी उस आदर्स विवस्था में नियमिजता उत् ठीक है तो मैंने आपको बता दिया है कि आदर्स क्रिस्टल जो होता है यानि अव्यवी कनों की निश्चित नियमित विवस्था जो देखने को मिलेगी वह आपको 0 Kelvin temperature यानि परम सुने तापमान पर ही देखने को मिलेगी परन्तु उससे अधिक तापमान पर आपको जो यापर समझ में आनी चाहिए ठीक है ना तो इस चीज को अपन यहापर नोट कर लेते हैं कि आयनिक क्रिस्टलों में आयनिक क्रिस्टलों में अव्यवी कन आयन अव्यवी कन आयन एक अव्यवी कन आयन एक निश्चित क्रम में व्यवस्थित होते हैं एक निश्चित क्रम में व्यवस्थित होते हैं यदि आयनिक क्रिस्टलों में सभी यदि आयनिक क्रिस्टलों में सभी एकक कोश्टी काएं सभी एकक कोश्टी काएं समान जालक बिंदू युक्त हो तो इसे आदर्स क्रिस्टल कहते हैं इसे आदर्स क्रिस्टल कहते हैं ठीके? और यह आदर्स क्रिस्टल केवल परम सुनने ताप पर ही यह आदर्स क्रिस्टल केवल परम सुनने ताप यानि जीरो केलविन पर ही पर ही पाए जाते हैं पाए जाते हैं इस ताप के ऊपर क्रिस्टलिय ठोसों की इस ताप के ऊपर के ताप उपर क्रिस्टलिय ठोसों की नियमित व्यवस्थाओं में कुछ विचलन आ जाता है विचलन आ जाता है जाता है जिससे क्रिस्टल में अपूनता है या तूटियां जिससे क्रिस्टल में अपूनता है या तूटियां उत्पन हो जाती है तूटियां उत्पन हो जाती है ठीके आगे बात करें तो सुनो ध्यान से एक तो तापमान में व्रद्धी के करण तूटियां उत्पन होती है एक और चीज़ ध्यान रखेंगे यदि क्रिस्टल के अंदर अशुद्धी मिला दी जाएना तो भी तूटियां उत्पन हो जाती है ये बात भी आप लोग यहां पर ध्यान रखेंगे ये तूटियां ये तूटियां अशुद्धी अशुद्धी के कारण भी उत्पन हो जाती है अशुद्धी के कारण भी उत्पन हो जाती है ये तूटियां क्रिस्टल के गुणधर्मों को बदल कर ये तूटियां क्रिस्टल के गुणधर्मों को बदल कर नए गुणधर्मों को बदल कर नए गुणधर्मों को बदल कर देती है उत्पन कर देती है ठीक है वाई जिस प्रकार से जो क्रिस्टल होते हैं इन क्रिस्टलों के अंदर इन ठोसों के अंदर एक तो तापमान में व्रधी होने के कारण और एक असुद्धी के मिलने के कारण विभीन प्रकार की टूटियां विभीन प्रकार की अपूर्णताएं विभीन प्रकार के दोस देखने को मिलते हैं अब ये कितने प्रकार की होते हैं इस प्रकार से ये दोस उत्पन होते हैं इन सब के बारे में बहुत विस्तार से पंचरजा करने वाले हैं नेक्स वीडियो के अंदर तो उसमें आप लोग आना ना भूलिएगा मिलते हैं पर नेक्स वीडियो के अंदर तब तक के लिए टेक कियर बाई विध्यार कियों